Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं गाजर की बहुत ही डिफरेंट रेसिपी। तो इसकी सब्ज़ी जो है मेरे पापा को बहुत ही पसंद है, तो ये रेसिपी भी उन्होंने मेरे साथ शेयर की थी, तो मैंने सोचा मैं आपके साथ शेयर करूँ। तो इसे बनाना बहुत ईजी है। तो इसे बनाने के लिए आपको सबसे पहले गाजर को वॉश करके जो है छोटे-छोटे पीसेस में काटना है एंड कुकर में इसमें दो वेसल्स लगाकर जो है इसे बॉईल कर लेना है। और अब इन गाजर को जो है हमें इस पानी से जो है अलग कर लेना है और उसके बाद इसे जो है अलग बर्तन में लेकर इसे अच्छे तरीके से मैश कर देना है। तो ये गाजर जो है खाने में बहुत ही अच्छी लगती हैं और वैसे तो हम गाजर की सब्ज़ी जो है आलू के साथ मिक्स करके बनाते ही हैं, लेकिन आज इसमें हमने आलू बिल्कुल भी यूज़ में नहीं लाए हैं, तो इसलिए ये थोड़ी सी डिफरेंट है। तो इसे बनाना जो है इसे जो है हमने अच्छे तरीके से मैश कर लिया है। अब इसे करेंगे हम फ्राई, और फ्राई करेंगे हम इसे सरसों के तेल में। एंड अब इसमें सबसे पहले जो डालेंगे वो है ज़ीरा, और उसके बाद सबसे मेन इसमें है लहसुन, क्योंकि लहसुन का जो इसमें छोंक है वो बहुत ही इसका टेस्ट बढ़ा देता है। अब जो है हमारा लहसुन अच्छे तरीके से भुन गया है और अब इसमें ऐड करेंगे हम बारीक चॉप की हुई प्याज। एंड इसमें थोड़ा सा इसे जो है हम थोड़ा सा ही भुनेंगे, हम ज़्यादा नहीं भुनेंगे इसे, थोड़ा कच्चा हमें इस प्याज को रखना है। अब ऐड करेंगे हम टमाटर, पीसेस में कटे हुए टमाटर को जो है हमें इसमें ऐड करना है। और यहाँ पर मैंने ली है एक ग्रीन ग्रीन चिली। और अब इसमें ऐड करेंगे हम मसाले। वो मसाले जो भी आपके पास अवेलेबल हैं वो आप इसमें ऐड करें। तो हल्दी, धनिया पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि हमने हरी मिर्च भी डाली थी तो इसलिए। अब इसे जो है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, और इसे हम करेंगे अब अच्छे तरीके से जो है इसे मिक्स जो है फ्राई कर लेंगे। और फिर ऐड कर देंगे हम इसमें ये जो हमने गाजर मैश की थी ये, और इसे अच्छे तरीके से चलाएँगे। अब मेन यहाँ पर जो है इसे हमें भूनना है, लगभग हमें पाँच से दस मिनट मिनट जो है इसे यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर भूनना है। तो यहाँ पर ये भूनना जो है इसे बहुत ही टेस्ट इसका बढ़ाएगा। तो अब इसे जो है थोड़ा सा हमें ढककर भी पकाना है, तो लगभग दो तीन मिनट हम इसे ढककर पकाएंगे। और अब इसे जो है हम उघाड़ कर जो है भुनेंगे थोड़ा सा। और सबसे पहले यहाँ पर ऐड कर दें हम हरा धनिया। और अब इसे हमें हरा धनिया मिक्स करके जो है भुने इसे लगभग पाँच से दस मिनट आपको भुनने में जो है इसे लगानी है, तभी इसका टेस्ट जो है हमें जो है इसका टेस्ट बहुत जो है अच्छा आएगा इसे भूनने की वजह से ही, ठीक है। तो अब इसे आप जो है भुने इसे अच्छे से, और हमारी जो सब्ज़ी है वो एकदम बनकर रेडी है। और आप कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और इससे रिलेटेड वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पर जा सकते हैं। Thank you.